असलावलिकम फ्रेंड्स मैं हूं मुहमद अद्नान और आप देख रहे हैं CH Math Society आज की वीडियो में हम सीखेंगे अगर हमारे पास fraction values आ जाएं तो हमने उनमें से किस तरह से segregate करना है कि इसमें smallest fraction कौन सी है और largest fraction कौन सी है या फिर हमने उनको अगर किसी भी order के अंदर लिखना है increasing या decreasing order के अंदर लिखना है तो हम कैसे लिख सकते हैं बगएर calculation किये हुए तो सबसे पहले हमें fraction का पता होना चाहिए कि हमारे पास proper fraction क्या है और improper fraction क्या है तो इसमें हम दो तरह से fraction को solve करने का तरीका सिखेंगे तो proper fraction हमारे पास ऐसी fraction होती है जिसमें हमारा nominator denominator से छोटा हो nominator क्या हो छोटा हो denominator से तो वो हमारे पास कौन सी fraction है proper fraction तो सबसे पहले हमने अपनी given fraction को चेक करना है कि वो proper form के अंदर है या इन proper form में अब यहाँ पर हर एक का नोमिनेटर डिनोमिनेटर से छोटा है तो इसलिए ये सारी fraction हमारे पास कौन सी form के अंदर आ रहे हैं proper fraction है ये उसके बाद फिर हमने इनका difference चेक करना है अब 21 और 23 में difference 2 है 33 और 35 में भी difference 2 इसी तरह 55 और 57 में भी 2 का difference है 85 और 87 में भी 2 का difference आ रहा है तो अगर हमारे पास इस तरह की fraction आ जाए तो फिर इसमें हमने नोमिनेटर को देखना है तो नोमिनेटर में हमारे पास 85 सबसे बड़ी वैलियू है तो इसलिए फिर इस fraction की largest fraction इसमें हमारे पास क्या होगी largest fraction यहाँ पे हमारे पास 85 over 87 है और smallest हमारे पास कौन सी है 21 by 23 यह हमारे पास smallest fraction है 21 by 23 अब अगर इससे next हमने इसको किसी भी order के अंदर लेखना होता increasing या decreasing order के अंदर तो अब 21 by 23 यह सबसे छोटी value है तो इससे बड़ी हमारे पास यह होगी और उससे बड़ी यह और सबसे बड़ी value हमारे पास 85 over 87 होगी friends मैं एक बार फिर इसको repeat कर रहा हूँ कि हमने सबसे पहले fraction को देखना है कि हमारे पास fraction proper है या improper है अब proper fraction कौन सी होती है जिसमे nominator denominator से छोटा हो फिर हमने nominator और denominator का difference चेक करना है अगर difference same हो तो फिर हम nominator को देखेंगे जो nominator सबसे बड़ी value होगी वो हमारे पास largest fraction आ जाएगी और जो सबसे छोटा nominator होगा वो हमारे पास smallest fraction होगी अब हम यही case अगर हमारे पास fraction improper form के अंदर आ जाए तो फिर हम इसको किस तरह से solve करेंगे फिर हमारे पास यह क्या shape इसकी बन जाएगी जिसमें nominator बड़ा हो denominator से तो वो हमारे पास improper fraction होती है अब इसमें भी हम देखें तो हर एक में difference same है तो अगर difference भी same हो तो फिर यहाँ पे मामला उलट हो जाएगा जो largest value थी वो हमारे पास smallest value बन जाएगी और जो इदर हमारे पास smallest थी वो यहाँ largest होगी अब इस fraction में अगर हमने largest value fraction बतानी हो तो हमारे पास largest fraction जो है वो 23 by 21 आएगी और अगर हमने smallest fraction बताना हो तो smallest fraction हमारे पास 87 by 85 होगी तो आप friends हम इन्ही fraction को एक और वे के अंदर देखते हैं और उसको हमने second type का नाम दिया है हम देखेंगे सबसे पहले यहाँ भी कि fraction हमारे पास proper है यह improper है अब यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारा हर nominator denominator से छोटा है लेकिन अब इन में difference सेम नहीं आ रहा कैसे यहाँ हमारे पास difference जो है यह 2 का difference है और यहाँ हमारे पास difference 4 का है यहाँ हमारे पास difference 6 और इस fraction में हमारे पास nominator और denominator का difference क्या आ रहा है वो 12 है अगर इस तरह की condition बन जाए तो फिर हम क्या करेंगे तो friends इस तरह की case में हमने यह काम करना है कि हम denominator का जो difference आ रहा है उसका हम LCM find out करेंगे अब LCM कैसे find out करते हैं इसकी short trick मैं description में डाल रहा हूँ वहाँ से भी आप इसको check कर सकते हैं कि हमने LCM को short trick के जरिए से कैसे calculate करना है तो अभी इसका जो हमारे पास LCM आ रहा है वो 12 है इन numbers का LCM हमारे पास क्या है 12 तो next step पर friends आपने यह करना है कि 121 nominator सेम रहेगा और denominator में हमने जो difference आया था उसको लिखें और multiply साथ करवा दें LCM से अब यहाँ 155 हमारे पास as it is आएगा और difference क्या था 4 का multiply आप इसको करवा दें LCM से इसी तरह 37 divided by 6 multiply by 12 75 divided by 12 multiply by 12 अब इसको simplify अगर हम करें 2 1 दा 2, 2 6 दा 12 4 1 दा 4, 4 3 दा 12 6 1 दा 6, 6 2 दा 12 और यहाँ हमारे पास 12 cancel हो जाएगा अब जब हम इसको multiply करवा हैं तो 6 1 दा 6 होता है 12 6 time पे 72 और जब हम 155 को 3 से multiply करवाते हैं तो हमारे पास answer आता है 4 65 इसी तरह 37 2 times के उपर हमारे पास 74 है और यह हमारे पास 75 ही आ जाएगा अब यहाँ हम easily देख सकते हैं कि हमारे पास greatest value क्या है 726 यह हमारे पास greatest value दे रहा है हमें तो इसका मतलब यह हमें कौन सी fraction को solve करने से मिल रहा है यह हमारे पास 121 over 123 fraction से इसका answer आया था तो इसका मतलब फिर इसमें largest fraction हमारे पास क्या हुई यह हमारे पास largest fraction है और smallest value हमें कौन सी fraction से मिल रही है 74 यहाँ पे smallest है और यह कौन सी fraction से हमारे पास आ रहा था इस fraction से हमारे पास आया तो इसका मतलब यह हमारे पास smallest fraction हुई यह हमारे पास smallest है और यह हमारे पास largest fraction है अब प्रेंट्स देखें अगर यह भी हमारे पास improper form के अंदर होता हम इसको क्या करते जी 123 ओवर जो भी हमारे पास difference होता हम उस नंबर को लिखते यहाँ 159 ओवर difference मारे पास 4 ही रहेगा वो same है और हम multiply करवाते जाते LCM के साथ तो यह आपके लिए मैं exercise के तोर पे छोड़ रहा हूँ आप इसको खुद भी salve कर सकते हैं थैंक्यू अलाफिस